So good afternoon friends, welcome to my channel EDWARD's WING and mock test 2 जो है JkpSI के लिए इंडियन पॉलिटी का वो आज जो है वो आपके सामने है। सुबह जो है इंडियन हिस्ट्री का पहला mock test जो है वो रिधिका मैम के द्वारा जो है वो अपलोड कर दिया गया है, आप उसको देख सकते हैं, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अ, इस वीडियो में हम इंडियन पॉलिटी के इंपॉर्टेंट 20 MCQs देखेंगे। अ, लेवल जो है इसका वो इंटरमीडिएट से थोड़ा टफ रखा गया है, इजी नहीं रखा गया है, तो आप उस हिसाब से जो है देखिएगा। एंड साथ साथ जो है अपने भी कमेंट्स आप करते रहिए कि आपके कितने जो है मार्क्स इसमें बन रहे हैं, कितने क्वेश्चन जो है वो आपको इसमें से आते हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि in which of the following cases the 6 right guaranteed by article 19 can be suspended. ठीक है, तो इनमें से कौन सी चीज़ हो जाएगी, तो जो आपको आर्टिकल 19 के अंदर जो आपके 6 राइट्स मिलते हैं, 6 फंडामेंटल राइट्स मिलते हैं, तो वो सस्पेंड हो जाएंगे। तो इसका आंसर जो है आपका रहेगा वो 1 एंड 3। ठीक है, तो अगर, अ, एक्सटर्नल एग्रेशन होता है या फिर मार्शल लॉ लग जाता है तो तब आपके जो 6 राइट्स हैं अंडर आर्टिकल 19 वो आपके सस्पेंड हो जाएंगे। ठीक है, और अगर इंटरनल इमरजेंसी लगती है तो तब आपके जो है ये आर्टिकल 19 के जो 6 आर्टिकल्स हैं, 6 राइट्स हैं, वो सस्पेंड नहीं होंगे। ठीक है, तो पहले का आंसर रहेगा 1 एंड 3। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following rights are available to foreigners in India. ठीक है, तो इन दोनों में से फॉरेनर्स जो हैं यानी जो विदेशी लोग हैं उनको इनमें से कौन से राइट्स जो हैं वो मिलते हैं भारत में। पहला है राइट टू एजुकेशन है, दूसरा है राइट टू इन्फॉर्मेशन। तो, आ, इसका आंसर जो है वो आपका रहेगा ओनली ए, यानी राइट टू एजुकेशन जो है ये फॉरेनर्स को मिलता है, राइट टू इन्फॉर्मेशन जो है ये फॉरेनर्स को जो है वो इंडिया में अवेलेबल नहीं रहता। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ, आर्टिकल 21 के रिलेटेड, सॉरी, तो आर्टिकल 21 में ये कहा जाता है कि no person shall be deprived of his life और personal liberty except according to the procedure established by law, the protection under article 21 is. ठीक है, तो आपको जो 21 आर्टिकल के अंदर प्रोटेक्शन मिलती है लाइफ की, पर्सनल लिबर्टी की, वो आपको कौन-कौन से एक्शंस के अगेंस्ट मिलती है। ऑप्शन 1 है लेजिस्लेटिव एक्शन के खिलाफ ही मिलती है, या सिर्फ आपको एग्जीक्यूटिव एक्शंस के खिलाफ मिलती है, या आपको दोनों के खिलाफ मिलती है, या फिर इन दोनों में से किसी के खिलाफ नहीं मिलती। तो इसका आंसर जो है रहेगा वो है आपका बोथ ए एंड बी। ठीक है, तो लेजिस्लेटिव एक्शंस हो या एग्जीक्यूटिव एक्शंस हो, इनके खिलाफ आपको प्रोटेक्शन मिलती है। इसके खिलाफ अगर आपकी लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी को कोई, अ, अ, हनन हो रहा है, उसको नुकसान पहुंच रहा है, तो आर्टिकल 21 के अंदर जो है आपको प्रोटेक्शन दी जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which of the following statement is correct about RTI. ठीक है, तो RTI that is right to information act, तो इसके इसके लिए इसके लिए आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो पहला है कि राइट टू इन्फॉर्मेशन जो है एक फंडामेंटल राइट है जो कि आर्टिकल 19 के अंदर आता है। एंड दूसरा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जो है वो आरटीआई के अंदर नहीं आती, यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के ऊपर आरटीआई नहीं लगा सकते आप, यानी वहाँ पर अगर आपको सुप्रीम कोर्ट की कोई जानकारी चाहिए तो आप आरटीआई नहीं लगा सकते, ठीक है। तो इसका आंसर जो है आपका वो रहेगा सिर्फ एक, ठीक है। राइट टू इन्फॉर्मेशन जो है ये आपका फंडामेंटल राइट है, बिल्कुल 19 आर्टिकल के अंदर आता है, और सुप्रीम कोर्ट जो है ये भी जो है आरटीआई के परव्यू के अंदर आती है, तो ये आपका जो है ये गलत स्टेटमेंट होगा, ठीक है, क्योंकि ये भी आरटीआई के अंदर आती है। तो इसका आंसर रहेगा ओनली वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंडर आर्टिकल टू थर्टी टू, ठीक है, थर्टी टू जो है कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ के खिलाफ होता है, आपको पता है। तो article thirty two confer the right to remedy for enforcement of fundamental right of an aggrieved citizen, consider the following statement with respect to article thirty two, ठीक है। तो ये जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपके फंडामेंटल राइट्स की हनन हो रही है, तो उसके खिलाफ जो है अगर आपको केस करना है तो आप आर्टिकल थर्टी टू के अंदर जो है वो कर सकते हैं, ठीक है। तो इस आर्टिकल थर्टी टू के लिए जो है कौन सी स्टेटमेंट सही है? तो पहला क्वेश्चन है कि parliament can suspend this right during national emergency, कि प्रेसिडेंट सॉरी पार्लियामेंट जो है वो नेशनल इमरजेंसी के दौरान जो है आपका आर्टिकल थर्टी टू जो है उसको सस्पेंड कर सकता है। दूसरा है कि only supreme court shall have power to issue writs for the enforcement of fundamental right, ठीक है, कि सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ही है जो कि आपकी रिट्स इशू कर सकती है फंडामेंटल राइट्स के एनफोर्समेंट के लिए, ठीक है। तो इसमें आपका जो पहला स्टेटमेंट है कि parliament can suspend this right, तो ये आपका गलत रहेगा। पार्लियामेंट के पास नहीं होता, नेशनल इमरजेंसी के दौरान आपका प्रेसिडेंट ही होता है जिसकी हुक्म पर जो है ये थर्टी टू के अंदर जो है आपके जो जो भी राइट्स हैं उसको सस्पेंड किया जा सकता है। और दूसरा स्टेटमेंट जो आपका ये भी ये भी गलत है, क्योंकि सिर्फ सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट नहीं है, आपका हाई कोर्ट जो है वो भी जो है हाई कोर्ट के हनन के खिलाफ जो है वो आपको प्रोटेक्शन दे सकता है, ठीक है। तो ये दोनों ही आर्टिकल जो है सॉरी दोनों ही स्टेटमेंट जो है ये आपके गलत हैं, तो नन जो है इसका आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following writs can be issued against administrative authority, ठीक है। तो एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज़ के अगेंस्ट इनमें से कौन सी रिट जो है वो इशू की जा सकती है? पहला है प्रोहिबिशन सर्टेरेरियो एंड मैंडेमस, दूसरा है सर्टेरेरियो मैंडेमस, तीसरा है प्रोहिबिशन मैंडेमस एंड चौथा है प्रोहिबिशन एंड सर्टिरेरी, ठीक है। तो इसका आंसर जो है आपका वो आएगा बी। तो सर्टिरेरी जो एंड मैंडेमस रिट्स जो हैं ये दोनों जो है एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज़ के अगेंस्ट जो हैं इशू की जा सकती हैं अगर वो अपना काम ढंग से नहीं कर रहे, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the directive principles were made non justiciable and legally non enforce enforceable because, ठीक है। तो आपको पता है डायरेक्टिव प्रिंसिपल स्टेट पॉलिसीज जो है ये नॉन जस्टिसेबल होते हैं और लीगली जो है ये बाइंडिंग नहीं होते, इन्फोर्सेबल नहीं होते। तो इसकी क्या वजह है, आखिर क्यों इनको नॉन जस्टिसेबल रखा गया है? तो पहला ऑप्शन है कि country didn't possess sufficient financial resource to implement them, and दूसरा है कि there is a wide spread backwardness of the country that could stand in the way of its implementation, ठीक है। तो दोनों ही स्टेटमेंट्स जो है इस केसेस में वो सही हैं, दोनों ही चीज़ों की वजह से। पहले तो है कि इतनी वाइड इंटरप्रिटेशन है डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स की कि हमारे पास उतने फाइनेंशियल रिसोर्सेज नहीं हैं इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए, तो इसलिए जो है इसको नॉन जस्टिसेबल रखा गया। दूसरा है कि वाइड स्प्रेड बैकवर्डनेस भी है हमारी कंट्री में, जिसकी वजह से इसकी इम्प्लीमेंटेशन जो उसमें प्रॉब्लम आ सकती थी, इसलिए जो है इसको नॉन जस्टिसेबल रखा गया ताकि लोग कोर्ट्स में ना चले जाएं और लोग हर एक डायरेक्टिव प्रिंसिपल को इम्प्लीमेंट करने के लिए जो है वो कानून से जो है वो मदद ना लेने शुरू कर दें, ठीक है। तो इसलिए इसको नॉन जस्टिसेबल रखा गया है। आंसर रहेगा बोथ। तो नॉन जस्टिसेबल है तो मर्जी है, अगर लगाना चाहती है कोई स्टेट तो लगा सकती है, otherwise there is no compulsion. Next है कि which of the following statement is true about directive principle, ठीक है, डीएसपीएस लिख दीजिएगा इधर। तो directive principle of state policies जो है, डीपीएसपी सॉरी, उसके उसके बारे में अगर आप देखोगे तो कौन सी स्टेटमेंट इनमें से सही है। तो पहला है कि directive principle state policies are meant to establish political democracy, directive principle state policy are meant to establish social democracy and directive principle are meant to establish the economic democracy, ठीक है। तो इसमें से आपको पता है कि स्टेटमेंट वन जो है ये आपका गलत रहेगा, क्योंकि पॉलिटिकल डेमोक्रेसी जो है वो इनका काम नहीं है। पॉलिटिकल डेमोक्रेसी जो है वो आपकी फंडामेंटल राइट्स के द्वारा जो है वो प्रोवाइड की जाती है। एंड बाकी दो स्टेटमेंट्स जो है आपके two and three they are right, ये सोशल डेमोक्रेसी के लिए भी होती है एंड इकोनॉमिक डेमोक्रेसी के लिए भी होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is correct regarding the constitutional amendment bill, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल के लिए कौन सी स्टेटमेंट जो है उसके बारे में सही है। पहला है कि prior permission of president is required for introducing the constitutional amendment bill in parliament की पार्लियामेंट में अगर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल लाना है तो उससे पहले प्रेसिडेंट की परमिशन लेना ज़रूरी है। दूसरा है कि president must give his assent to the bill if duly pass by both the house, और अगर अमेंडमेंट बिल जो है दोनों हाउसेज जो है पार्लियामेंट की उन्होंने इसको पास कर दिया है तो फिर कंपल्शन बन जाती है प्रेसिडेंट के ऊपर कि उसको पास करना ही करना है, वो मना नहीं कर सकता, ठीक है। तो इस केस में आपका पहला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इसको इंट्रोड्यूस करने से पहले कोई भी प्रेसिडेंट की परमिशन नहीं चाहिए होती। मनी बिल होगा तो प्रेसिडेंट की परमिशन चाहिए होगी, अमेंडमेंट वाले बिल में कोई प्रेसिडेंट की जो है नहीं चाहिए ऐसे, ठीक है। और दूसरा जो है ये स्टेटमेंट सही है क्योंकि प्रेसिडेंट को जो है अप्रूवमेंट देनी ही पड़ती है, अगर दोनों हाउसेज जो है पार्लियामेंट की वो इसको अप्रूव करेंगे तो प्रेसिडेंट को जो है इसको करना ही पड़ेगा अप्रूव, ओके, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the emoluments allowances and privilege of governor can be altered by, ठीक है, तो गवर्नर को जो भी एनॉलमेंट्स मिलते हैं, जो सैलरीज मिलती हैं, अलाउंसेज मिलते हैं, प्रिविलेजेस मिलते हैं, उसको अगर बदलना हो तो उसके लिए क्या करना होगा? तो उसके लिए जो है आपका ऑप्शन ए जो है is your right answer कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल पास करना होगा सिंपल मेजॉरिटी के साथ पार्लियामेंट को, और उसके द्वारा जो है गवर्नर की एनॉलमेंट्स जो है उनको बदला जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is federal feature of our constitution, कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के फेडरल फीचर जो है इनमें से वो कौन-कौन से हैं। पहला जो है आपका सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, दूसरा है रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन एंड तीसरा है आपका इंडिपेंडेंट जुडिशरी। तो तीनों ही जो है आपके सही आंसर हैं। आंसर आपका वन टू एंड थ्री रहेगा, ठीक है। तीनों ही जो हैं ये आपके फेडरल फीचर्स हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, चाहे वो सुप्रीमेसी हो कॉन्स्टिट्यूशन की या रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन हो या इंडिपेंडेंट जुडिशरी हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is true about centre state relationship. देखिए सेंटर स्टेट रिलेशनशिप के बारे में आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही है। ओके, तो पहला स्टेटमेंट है कि in respect to matter enumerated in concurrent list the executive power rest with the state, ठीक है। तो कॉन्क्यूरेंट लिस्ट के बारे में अगर कहा जाता है कि इस मामले में एग्जीक्यूटिव पावर जो होती है यानी इसको इम्प्लीमेंट करने की पावर वो स्टेट्स के पास होती है। दूसरा है कि कॉन्क्यूरेंट लिस्ट के मामले की लेजिस्लेटिव पावर जो है वो सिर्फ सेंटर के पास है। तो सेंटर स्टेट रिलेशनशिप का कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही है? तो आपका पहला स्टेटमेंट जो है वो सही है कि कॉन्क्यूरेंट लिस्ट के मामले में जो एग्जीक्यूटिव पावर है उसको इम्प्लीमेंट करने की पावर वो स्टेट्स के पास होती है। बाकी जहाँ तक अगर हम लेजिस्लेटिव पावर्स की बात करें तो सिर्फ सेंटर के पास नहीं होती, वो सेंटर के पास भी होती है एंड स्टेट्स के पास भी होती है, ठीक है। तो कोई भी जो है इनमें से लेजिस्लेट कर सकता है कॉन्क्यूरेंट लिस्ट में कोई भी मैटर हो, ठीक है। तो आंसर जो है आपका वो रहेगा आपका one only. Okay, next question है which is the following statement is correct. दोनों में से कौन सी स्टेटमेंट है करेक्ट है जो कि आपको बतानी है। एंड पहली स्टेटमेंट है कि the chairman and member of a state PCS are appointed by governor but can be removed only by president, ठीक है। तो स्टेट पीसी, पीसीएस जो है यानी पीएससी जो है उनके चेयरमैन और मेंबर जो है उनको अपॉइंटमेंट, उनको अपॉइंट तो गवर्नर करता है लेकिन उनको रिमूव सिर्फ प्रेसिडेंट कर सकता है। दूसरा है स्टेट इलेक्शन कमिश्नर जो है उसको अपॉइंट जो है वो भी गवर्नर करेगा और रिमूव्ड लेकिन उसको सिर्फ प्रेसिडेंट कर सकता है। तो दोनों में से कौन सी स्टेटमेंट सही है? तो आंसर आपका रहेगा वो बोथ, ठीक है। दोनों ही स्टेटमेंट जो है सही हैं, चाहे वो पीएससी का मेंबर हो चाहे स्टेट इलेक्शन कमिश्नर हो, अपॉइंट गवर्नर करेगा लेकिन उसको रिमूव करने का हक गवर्नर के पास नहीं होता, वो सिर्फ प्रेसिडेंट कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट हुआ है which of the following statement is correct with regard to proclamation of emergency. तो इमरजेंसी की प्रोक्लेमेशन को लेकर कौन सी स्टेटमेंट जो है इसमें से सही है, ठीक है। यहाँ पर ये कहा गया है कि resolution approving and disapproving the proclamation of emergency is to be pass by either house of parliament by special majority. दूसरा है resolution approving and disapproving the proclamation of emergency is to be pass by either house of parliament by simple majority.
तीसरा है कि resolution disapproving the proclamation of emergency is to be pass by either house of parliament by simple majority. And चौथा जो है, सॉरी इसको डी, डी जो है इसको आप नन करेंगे। ओके, डी जो है आपका वो नन आएगा और यही आपका सही आंसर है, क्योंकि क्या रहता है कि जब आप अप्रूव करते हैं नेशनल इमरजेंसी तो अप्रूवल के टाइम आप किसी भी हाउस ऑफ पार्लियामेंट जो है, यानी ईदर हाउस ऑफ पार्लियामेंट जो है वहाँ से आप उसको अप्रूव करवा सकते हैं बाय स्पेशल मेजोरिटी, ठीक है। अप्रूव करवाना है तो किसी भी हाउस से करवा सकते हैं, लेकिन स्पेशल मेजोरिटी का केस होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर आप डिसअप्रूव करवाना चाहते हैं, सॉरी मैं साइड पर लिखता हूँ, देखिए अप्रूव करवाना है तो आपको ईदर हाउस ऑफ पार्लियामेंट से आप अप्रूव करवा सकते हैं और आपको चाहिए स्पेशल मेजॉरिटी, ठीक है। और जब आपको डिसअप्रूव कराना है तो डिसअप्रूव सिर्फ और सिर्फ लोकसभा के थ्रू ही होगा और वो भी आपकी सिंपल मेजॉरिटी की, ठीक है। तो सिंपल मेजॉरिटी से जो आप डिसअप्रूव करा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन जो है इसको नन कर दीजिएगा और यही आपका आंसर रहेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the correct statement with regard to the ordinance making power of president. तो प्रेसिडेंट की ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर आपको पता है, प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस भी इशू करता है जब लेजिस्लेचर जो है, सॉरी जब आपकी पार्लियामेंट जो है वो सेशन में नहीं होती, तो उसकी ऑर्डिनेंस के लिए जो है कौन सी स्टेटमेंट सही है। पहला है कि president can not promulgate an ordinance, ordinance to amend the tax law, and दूसरा है president can not promulgate an ordinance to amend the constitution, ठीक है। तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो पहला स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि प्रेसिडेंट जो है टैक्स लॉज को अमेंड करने के लिए जो है उसको प्रमलगेट कर सकता है, ठीक है, ऑर्डिनेंस के थ्रू टैक्स लॉज को अमेंडमेंट कर सकता है। लेकिन जहाँ तक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की बात आएगी तो ये जो है आपका सही स्टेटमेंट, क्योंकि इसके खिलाफ ऑर्डिनेंस के थ्रू जो है आप अमेंडमेंट नहीं कर सकते, ठीक है। तो आंसर जो है आपका वो टू आएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि when the Lok Sabha is dissolve, ठीक है, जब लोकसभा डिसॉल्व हो जाती है तो वहाँ पर बिल्स जो पड़े हुए रहते हैं तो उनके खिलाफ बिल्स के बारे में क्या हो जाता है फिर बिल्स का, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है कि a bill pass by Lok Sabha pending in Rajya Sabha does not lapse, and दूसरा है कि a bill pending in Rajya Sabha and not passed by Lok Sabha doesn't lapse, ठीक है। तो आपका यहाँ पर स्टेटमेंट बी जो है वो करेक्ट रहेगा, क्योंकि बिल जो पेंडिंग है अभी राज्यसभा में और जो लोकसभा ने पास नहीं किया है तो वो बिल जो है वो लैप्स नहीं करेगा। एंड बाकी पहला स्टेटमेंट आपका गलत रहेगा, क्योंकि बिल पास जो लोकसभा में हो गया है और राज्यसभा में अगर पेंडिंग पड़ा है तो वो जो है फिर वो लैप्स हो जाता है, ठीक है। तो आपका जो है option B will be the right answer, ठीक है। सिंपल लॉजिक देखिए ये कहिएगा कि जो बिल अभी राज्यसभा में देखिए पास नहीं हुआ है तो राज्यसभा क्या पता डिसॉल्व के बाद नई, सॉरी लोकसभा जो है वो नई लोकसभा आएगी, तो वहाँ पर जो बिल अभी तक डिसॉल्व अभी तक नहीं इंट्रोड्यूस हुआ तो नई लोकसभा जो आएगी उसको नए तरीके से हैंडल करेगी, ठीक है। तो वो लैप्स नहीं करेगा, उनके पास आएगा, वो उसको एनालाइज करेंगे। लेकिन जो पिछली लोकसभा ने पास कर दिया है, मान लीजिए वो डिसॉल्व होगी तो नई किसी और की भी लोकसभा आ सकती है, तो वो पिछली लोकसभा यानी पिछली किसी गवर्नमेंट का बिल पास अगर लोकसभा में हुआ है तो वो उसको जो है वो आगे नहीं आने देगी, तो वो जो है फिर आपका लैप्स हो जाएगा, ठीक है। सिंपल जो है ये लॉजिक रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि a minister who is not a member of either house, ठीक है। मिनिस्टर जो है, मिनिस्टर के बारे में बताना आपको क्या सही है। देखिए मिनिस्टर जो है स्पेशल बताया गया है, मिनिस्टर ऐसा मिनिस्टर जो कि किसी भी हाउस का मेंबर नहीं है, लेकिन फिर भी जो है आपको पता है कोई भी इंसान उसको मिनिस्टर बनाया जा सकता है, चाहे वो किसी भी असेंबली का मेंबर ना हो, फिर भी उसको जो है मिनिस्टर बनाया सकता है मैक्सिमम छः महीने के लिए। फिर उसके बाद जो है उसको किसी ना किसी हाउस में सिलेक्ट होना पड़ता है। तो मान लीजिए अभी तक जो छः महीने नहीं हुए फिर भी उसको मिनिस्टर बना दिया छः महीने के लिए, तो उस छः महीने में जो है वो क्या क्या कर सकता है। ऑप्शन पहला कि can participate in the proceeding of Lok Sabha, यानी कि ये सिर्फ लोकसभा की प्रोसीडिंग में बैठ सकता है। दूसरा है कि सिर्फ राज्यसभा की प्रोसीडिंग में बैठ सकता है। तीसरा है कि लोकसभा राज्यसभा दोनों में से किसी की भी प्रोसीडिंग में बैठ सकता है। और चौथा है कि नहीं, प्रोसीडिंग में बिल्कुल नहीं बैठ सकता जब तक उसको मेंबर नहीं बनाया जाता किसी भी असेंबली का, किसी भी सॉरी दोनों पार्लियामेंट्स का, ठीक है, लोकसभा या राज्यसभा। तो इसमें जो है आपका ऑप्शन सी जो है वो राइट आंसर रहेगा, ठीक है। तो लोकसभा या राज्यसभा किसी की भी प्रोसीडिंग में जो है वो पार्टिसिपेट कर सकता है, ऑल्दो हाँ, वोट का भी अधिकार होता है, ठीक है। तो प्रोसीडिंग जो है चाहे राज्यसभा की हो चाहे लोकसभा की वो कर सकता है। हाँ, छः महीने तक फिर अगर उसको किसी भी विंग का जो है मेंबर नहीं बनाया जाएगा तो फिर जो है उसको रिज़ाइन करना पड़ेगा, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the decision whether a bill is money bill और not is decided by speaker, ठीक है। तो एक बिल जो है वो मनी बिल है या नहीं, ये फाइनली कौन डिसाइड करता है, ये आपका स्पीकर डिसाइड करता है। लेकिन क्वेश्चन है कि डिसीजन जो होगा, मान लीजिए कोई डिसीजन स्पीकर ने ले लिया तो उस डिसीजन को कौन क्वेश्चन नहीं कर सकता, ठीक है, कौन इसके स्पीकर के डिसीजन को कोई क्वेश्चन या कोई चैलेंज नहीं कर सकता। पहला ऑप्शन है कि एनी कोर्ट ऑफ लॉ, ठीक है, यानी किसी कोर्ट में आप नहीं ले जा सकते कि नहीं जी स्पीकर ने इस बिल को मनी बिल कह दिया है, ये बिल नहीं था मनी बिल, या फिर लोकसभा इस पर क्वेश्चन नहीं करेगी, या फिर प्रेसिडेंट जो है वो क्वेश्चन नहीं करेगा, ठीक है। तो इसका आंसर रहेगा एनी ऑफ देम, ठीक है। तो अगर स्पीकर ने कह दिया कि ये बिल मनी बिल है या स्पीकर ने कह दिया कि ये मनी बिल, ये बिल मनी बिल नहीं है, वो फाइनल हो जाएगा, ठीक है। उसको इन तीनों में से किसी के आगे जो है वो चैलेंज नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो इसका रहेगा एनी ऑफ देम, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement is correct, कौन सी स्टेटमेंट में से करेक्ट है। पहला है कि right to vote is not a fundamental right but a constitutional right, कि राइट टू वोट जो है फंडामेंटल राइट नहीं है बल्कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, ठीक है, सिंपल कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। दूसरा है कि prisoners and under trials in India do not have right to vote, कि जो प्रिजनर रहते हैं जेल में जो सज़ा जो है वो बिता रहे हैं या फिर अंडर ट्रायल्स हैं जिनकी अभी ट्रायल्स चल रही हैं, सज़ा आल्दो नहीं सुनाई गई, उनके पास राइट टू वोट का अधिकार नहीं होता। तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही है, तो इसमें आपका स्टेटमेंट जो है सेकंड जो सॉरी स्टेटमेंट दोनों ही सही है, ओके, ठीक है। राइट टू वोट पहली बात है फंडामेंटल राइट नहीं है, ठीक है, ये सिर्फ एक कॉन्स्टिट्यूशन राइट है। और जो प्रिजनर्स एंड अंडर ट्रायल्स हैं इनको वोट देने का अधिकार नहीं होता, ठीक है, ये वोट नहीं दे सकते। तो option C will be your right answer, ठीक है। तो इस तरह से आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है पॉलिटी के बाद डिस्कस हुए हैं। आगे भी और mock test आएंगे और बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ, सब्सक्राइब करते रहिए एंड देखते रहिए EDWARD's WING।